हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और हमारे इसके पहले के सभी वीडियोस को लगातार आप देख रहे होंगे। विशेष रूप से आपने conjunction पार्ट वन को ज़रूर से देखा होगा। अब conjunction पार्ट वन की चर्चा हम आपसे क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आज हम लोगों का conjunction का ये सेकंड लेक्चर है। तो conjunction के सेकंड लेक्चर को कंटिन्यू करने के पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमने आपको conjunction पार्ट वन में जो भी पढ़ाया था आप उनको ज़रूर से देख लें, ताकि conjunction के डेफिनेशन से रिलेटेड या और भी जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़े थे उन पे या उन सबों में आपको जहाँ कहीं भी कन्फ्यूजन होता है उन सारे कन्फ्यूजन्स को आप क्लियर कर सकें। क्योंकि conjunction, जैसा कि हमने आपको पिछले क्लास में भी बताया था, conjunction english grammar का एक ऐसा टॉपिक है जिससे एसएससी एग्जाम में जब भी कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो 200% आपके आंसर करेक्ट होते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। इससे आपके एरर बनने की या इसका क्वेश्चन गलत होने की संभावना ही नहीं बनती। हाँ, बस एक ही कंडीशन है कि जिस तरीके से हम आपको पढ़ा रहे हैं उस तरीके से आप इसको एज इट इज़ फॉलो करें। तो यदि आप इसको एज इट इज़ फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कहीं भी conjunction का कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटने वाला नहीं है, चाहे वो एसएससी के सीजीएल में पूछा जाए, चाहे वो एसएससी के सीएचएसएल में पूछा जाए, सीपीओ में पूछा जाए, स्टेनोग्राफर में पूछा जाए या और भी कहीं पूछा जाए लाइक एमटीएस वगैरह वगैरह। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो हम लोगों ने पिछले क्लास में अपने एसएससी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से conjunction पढ़ना शुरू किया था। अब आज के क्लास को आगे हम बढ़ाएंगे, लेकिन आगे बढ़ाने के पहले हम आपको एक बार दिखाते चले, रिमाइंड करवाते चले कि पिछले क्लास में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। तो सबसे पहले conjunction पार्ट वन में, अर्थात पिछले क्लास में, लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था कि conjunction के डेफिनेशन में जो गिवन होता है या conjunction का जो डेफिनेशन हम सबों ने बचपन से पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग conjunction दो वर्ड को भी ऐड करता है, जोड़ता है। ठीक है, बट यहाँ पे जो कन्फ्यूजन है इसको हमने पिछले क्लास में दूर किया था और दूर करते हुए हमने आपको बताया था कि दरअसल डेफिनेशन हम लोगों को बताता है conjunction दो शब्दों को जोड़ता है, दो क्लॉजेज को जोड़ता है, दो सेंटेंसेस को जोड़ता है। बट रियली ये जोड़ता हुआ दिखाई तो पड़ता है वर्ड्स को, बट ये वर्ड्स को ऐड नहीं करता, ये दरअसल ऐड करता है किसी भी दो क्लॉजेज को या किसी भी दो सेंटेंसेस को। ठीक है, अब सेंटेंस क्या है, क्लॉज क्या है, इसके बारे में भी ब्रीफ चर्चा हमने आपको पिछले क्लास में करके बताई थी, समझाई थी। ठीक है, और इसके अलावा अब आइए हम आपको दिखाते चलें। ये देखिए, ये सारे वो conjunction है जिसको हमने पिछले क्लास में आपको बताया था, जिसमें आपको एक नया सा दिखाई पड़ता है नेवर के साथ नॉर, दैट आप बचपन से जानते हैं, व्हेन आप बचपन से जानते हैं, सिंस और फॉर को आप प्रेपोजिशन के रूप में बचपन से जानते हैं, टेंस में आप इसका बचपन से यूज़ करते आ रहे हैं, दो घंटे से, बचपन से वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इनका यूज़ conjunction के रूप में भी होता है और जब इनका यूज़ conjunction के रूप में होता है तो इनका मीनिंग चेंज कर जाता है। जैसे जब हम लोग टेंस में इसका यूज़ करते थे दो घंटे से, बचपन से, तो यहाँ पे सिंस और फॉर का मीनिंग होता था हिंदी में से, लेकिन जब इसका conjunction के रूप में यूज होता है तो इसका मीनिंग चेंज कर जाता है। और सिमिलरली फिर इसके बाद हमने आपको बताया था वेदर के साथ हम लोग जनरली यूज करते हैं और का वेदर का यूज़ हम लोग आश्चर्य को एक्सप्रेस करने के लिए भी करते हैं, वेदर का यूज़ हम लोग डाउट को एक्सप्रेस करने के लिए भी करते हैं, तो इन दो जगहों पे करते हैं, ठीक है। फिर बिटवीन के साथ एंड का यूज होता है और इस एंड को आप बचपन से जानते हैं, बट को आप बचपन से जानते हैं, ठीक है। तो इन सबों की चर्चा हमने आपको डिटेल में करी थी और इन सबों पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी हम लोगों ने सॉल्व किया था, चाहे वो प्रीवियस ईयर का हो या फिर वो मॉडल क्वेश्चन हो, ठीक है। और इसके बाद यहाँ तक इस स्लाइड तक को हम लोगों ने लास्ट में डील किया था, लास्ट क्लास का लास्ट क्वेश्चन का स्लाइड हम लोगों का यही था, ठीक है। तो अब आज के क्लास को हम लोग इसके आगे कंटिन्यू करेंगे, यहाँ से हम लोग आज के क्लास को कंटिन्यू करेंगे, अर्थात conjunction Part-02 में हम लोग यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। अब देखिए सेल्डम का मतलब क्या होता है भाई, तो सेल्डम का मतलब होता है कभी, ठीक है। हाउएवर का मतलब क्या होता है, के बावजूद, जैसे डेस्पाइट का यूज करते हैं, कठिन परिश्रम करने के बावजूद वो एग्जाम में फेल कर गया, despite working hard he failed in his exam, ठीक है। तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करते हैं हाउएवर का, जो मीनिंग होता है डेस्पाइट का वही मीनिंग होता है हाउएवर का, ठीक है। डेस्पाइट अपोजिट कॉन्ट्रास्ट को बताने का काम करता है, in the same way however भी अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले दो सेंटेंसेस को या क्लॉजेस को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब वाइल, वाइल का मीनिंग क्या होता है, तो वाइल का एक हिंदी मीनिंग होता है जबकि। क्या मीनिंग होता है, जबकि। अब इसका यूज कहाँ किया जाता है, किस प्रकार के चीज़ों को एक्सप्रेस करने के लिए इसका यूज करते हैं, आइए हम लोग इसको भी सीखते चलें, समझते चलें। सबसे पहले वाइल का जो मीनिंग आप जानते हैं बचपन से जबकि, ठीक है, नहीं जानते हो तो अब जान लीजिए। वाइल का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब कोई भी दो काम एक साथ हो रहा हो साइमल्टेनियसली, जैसे हम अभी आपको बता रहे हैं, हम अभी आपको बता रहे हैं, समझा रहे हैं, और इस तरफ हम स्लाइड में आपको दिखा भी रहे हैं, ठीक है। या हम इधर लिख रहा हूँ, लिखते हुए आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, समझा रहा हूँ, तो लिखने का काम, समझाने का काम दोनों एक साथ चल रहा है। ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं वाइल का। जब कोई भी दो काम एक साथ चल रहा हो लेकिन काम यदि इंटरप्टेड हो, दोनों काम अलग-अलग हो, जैसे, जैसे हम लोग कहते हैं कि जब मैं बाज़ार से जा रहा था, जब मैं बाज़ार से जा रहा था, ठीक है, तो बाज़ार से जा रहा था, बाज़ार से जब मैं क्रॉस कर रहा था, चौराहे को जब मैं पार कर रहा था, तभी एक कार आई और मुझे टक्कर मार दी, ठीक है। अब ये दोनों अलग-अलग काम है, और जब एक काम होता है दूसरा काम होता है, एक के बाद जब दूसरा होता है तो पहला क्या होता है, डिस्टर्ब हो जाता है। जैसे जब हम सड़क क्रॉस कर रहे थे तभी इधर से एक कार आई और मुझे ऐसे धक्का मार दी, धक्का मार दी तो हम जो क्रॉस करने का काम कर रहे थे वो क्या हो गया, रुक गया, इंटरप्टेड हो गया। ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं व्हेन का। व्हेन और वाइल में यहीं पे कंफ्यूजन होता है। बात समझ में आ रही है? जैसे आपने गाने में भी सुना था, मैं तो रास्ते से जा रही थी, तुझे मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं। बात समझ में आ रही है? तो ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं, अगर दोनों काम साइमल्टेनियसली हो रहा है तब तो यूज़ करेंगे वाइल, और इंटरप्टेड हो गया तो यूज़ करेंगे व्हेन. बात समझ में आ रही है? फ्रॉम का यूज़ कब करते हैं, तो फ्रॉम जब सेपरेशन एक्सप्रेस करना हो, जैसे फ्रॉम के साथ, जैसे हम लोगों ने इसके पहले वाले स्लाइड में पढ़ा था, पिछले क्लास में पढ़ा था हम लोगों ने कि बिटवीन के साथ क्या आता है, तो एंड आता है। सिमिलरली फ्रॉम के साथ क्या आता है, तो टू आता है। यहाँ पे दोनों में कन्फ्यूजन है। क्या कन्फ्यूजन है, इसको एक बार फिर से देखिए। ये देखिए, जो बिटवीन है, ये जो बिटवीन है, बिटवीन के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे यूज़ करते हैं एंड का, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग फ्रॉम के साथ क्या यूज़ करते हैं, एंड, सॉरी एंड का यूज़ नहीं करते हैं, टू का यूज़ करते हैं, ठीक है। फ्रॉम के साथ क्या यूज़ करते हैं, टू का यूज़ करते हैं। अब होता क्या है आपके एग्जाम में कि जब बिटवीन गिवन रहेगा, कलर थोड़ा सा मैं यहाँ पे पेन का चेंज कर लें, जब बिटवीन गिवन रहेगा तो बिटवीन के साथ आप देखिएगा यहाँ पे आपको टू दिखाई देगा। जब फ्रॉम गिवन रहेगा तो यहाँ पे एंड गिवन रहेगा या कोई और दूसरा वर्ड ऐसा गिवन होगा। तो इनको आपको ये इनकरेक्ट होते हैं, इनको करेक्ट करके चेंज करना होता है टू में, और सिमिलरली इनको आपको करेक्ट करके चेंज करना होता है इसमें एंड में, ठीक है। ये इनकरेक्ट होता है, कौन सा, टू या टू या बिटवीन के साथ एंड के सिवा और कोई भी दूसरा वर्ड यहाँ पे गिवन हो तो वो इनकरेक्ट होगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। प्रेपोजिशन के रूप में बिटवीन का यूज़ करते हैं दो के बीच, दो के बीच का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए। अब देखिए आप में से कई बच्चों को कन्फ्यूजन होता है। क्या कन्फ्यूजन होता है भाई, आइए इसको भी हम लोग यहाँ पे समझते चले। देखिए सबसे पहले ये फ्रॉम, इसको आप में से मैक्सिमम बच्चे जानते हैं, शायद ही कोई बच्चा होगा जो इसको नहीं जानता होगा। क्या जानते हैं भाई इसके बारे में, तो इसके बारे में जानते हैं कि ये क्या है, तो ये एक प्रेपोजिशन है। क्या है, ये एक प्रेपोजिशन है, ठीक है। और इसी के साथ ये जो हम लोग टू का यूज़ कर रहे हैं, इसके बारे में भी हम लोग जानते हैं कि टू क्या है, तो टू भी एक प्रीपोजिशन है, ठीक है। ये बातें हम लोग जानते हैं। अब अलग से एक एक वर्ड का यूज़ करें, अलग से हम लोग इंडिविजुअली फ्रॉम का यूज़ करें तो ये प्रेपोजिशन है, टू का यूज़ करें तो ये भी प्रीपोजिशन है। लेकिन इन दोनों का कंबाइंड रूप से जब यूज़ करते हैं तब इनका पार्ट्स ऑफ स्पीच चेंज कर जाता है, तब इनका पार्ट्स ऑफ स्पीच चेंज कर जाता है। और अब ऐसे सिचुएशन में जब इस फ्रॉम के साथ हम लोग टू का यूज़ करते हैं तो ये कंबाइंड रूप से दोनों काम करता है conjunction का। किसका काम करता है, तो ये दोनों कंबाइंड रूप से काम करता है conjunction का। किसका काम करता है, conjunction का काम करता है। बात समझ में आ रही है, किसका काम करता है, तो ये conjunction का काम करता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है।
इस तरीके से। और इसी तरीके से ये जो हम लोग बिटवीन के साथ एंड पढ़ते हैं वो भी इसी तरीके से काम करते हैं। तो कई ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका एक से ज़्यादा पार्ट्स ऑफ स्पीच में यूज होता है। जैसे एक और कन्फ्यूजन होता है आपको, क्या कन्फ्यूजन होता है, तो ये जैसे व्हेन में कन्फ्यूजन होता है, और इसी तरीके का कन्फ्यूजन आपको लाइक में देखने को मिलता है। तो ये देखिए लाइक और ये देखिए एज। अब लाइक क्या है भाई, तो ये प्रेपोजिशन है, एडवर्ब है, ठीक है। तो प्रेपोजिशन के रूप में ये काम करेगा। तो यही हमने आपको पिछले क्लास में अर्थात conjunction पार्ट वन में हमने आपको डेफिनेशन को एक्सप्लेन करते हुए बताया था कि प्रेपोजिशन क्या काम करता है, तो ये दो शब्दों को जोड़ने का काम करता है। conjunction ये एज क्या है, तो ये conjunction है। conjunction क्या काम करता है, दो क्लॉजेज को जोड़ने का काम करता है, दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करता है। बात समझ में आ रही है? तो यदि शब्दों को जोड़ना होगा तो हम लोग लाइक का यूज़ करेंगे, ठीक है। सेंटेंसेस को जोड़ना होगा तो हम लोग यूज़ करेंगे एज का। क्लियर? तो इस तरीके से कुछ छोटे-छोटे कन्फ्यूजन आपके मन में आते रहते हैं। तो ऐसे सारे कन्फ्यूजन को आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। आप हमारे साथ ऐसे सारे कन्फ्यूजन को क्लियर कर सकते हैं। अब आइए इनके अलावा सेल्डम का क्या कॉन्सेप्ट है इसको भी हम लोग समझते चलें। देखिए सेल्डम एक एडवर्ब है, क्या है, एक एडवर्ब है। अब आप कहेंगे एडवर्ब है तो यहाँ क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि conjunction में इससे क्वेश्चन आते हैं रिलेट करके। इसका कॉन्सेप्ट क्या है आइए इसको हम लोग यहाँ पे सीखते चलें, ठीक है। तो सबसे पहले सेल्डम, सेल्डम से यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज स्टार्ट हो, सेल्डम से यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज स्टार्ट हो तो जनरली हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है कि सेंटेंस का फॉर्मेट क्या होता है, तो subject plus verb plus object होता है, ठीक है। ऐसा हम सबों ने बचपन से पढ़ा है। अब यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, यहाँ पे क्या है भाई, तो सेल्डम के बाद यदि कोई भी सेंटेंस आए, कोई भी सेंटेंस आए तो उसका format subject plus verb plus object नहीं होगा। ऑब्जेक्ट से दरअसल हम लोगों को कोई मतलब ही नहीं होता। कहने का मतलब है कि उसका जो फॉर्मेट होगा उसका ये वाला फॉर्मेट नहीं होगा। इसका क्या फॉर्मेट होगा, इसका फॉर्मेट इससे बिल्कुल अलग होगा। क्या होगा भाई, आइए इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझते चले। तो देखिए इसका क्या फॉर्मेट है, इसका यहाँ पे फॉर्मेट होता है कि हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं हेल्पिंग वर्ब। क्या यूज़ करते हैं, हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। इसके बाद यूज़ करते हैं हम लोग यहाँ पे सब्जेक्ट, और इसके बाद जो भी आना है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, कॉम्प्लीमेंट हो, जो भी आना हो, डिस्क्राइबिंग एलिमेंट हो, जो भी आना हो आ सकता है, ठीक है। अब आप में से ऐसे कुछ बच्चे जो पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे होंगे, उनके मन में एक डाउट क्रिएट होगा, तो कॉम्प्लीमेंट क्या है, तो डिस्क्राइबिंग एलिमेंट क्या है, ये ज़रा आप हमें बता दीजिए। भाई इसको हमने पिछले कई क्लासेस में बताया है, कई क्लासेस में, जैसे टेंस पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको इसके बारे में बताया। सबसे पहले जब हमने आपको सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट पढ़ाना शुरू किया था तो हमारे फर्स्ट लेक्चर हमारे फर्स्ट लेक्चर में हमने इन सभी चीज़ों को डिटेल में डिस्क्राइब किया था कि ऑब्जेक्ट क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, डिस्क्राइबिंग एलिमेंट क्या होता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। फिर इसके बाद भी हमने कई जगहों पे इसको रिपीट किया, प्रोनाउन पढ़ा रहे थे वहाँ पे भी हमने इसको रिपीट किया, टेंस में भी शायद हमने आपको रिपीट किया, एडजेक्टिव में भी रिपीट किया। ठीक है, तो अब बार बार एक ही चीज़ रिपीट न किया जाए, और यदि किसी को छूट गया हो, किसी को इसमें डाउट हो, कोई यदि हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहा हो तो डिस्क्राइबिंग एलिमेंट वगैरह में जो भी आपको डाउट हो, ऑब्जेक्ट में, कॉम्प्लीमेंट में जो भी आपको डाउट हो, ये हमारे आप पुराने वीडियोज़ में चले जाइए, वहाँ पे मिल जाएगा, वहाँ पे जाके इसको देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए, तो इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। इसमें एरर कहाँ कहाँ पूछा जाता है ये अब हम आपको यहाँ पे समझाते चले। देखिए इसमें एरर का पार्ट कहाँ कहाँ आपको मिलेगा। तो इसमें आप देखिएगा कि यहाँ पे सेल्डम के बाद इधर जो भी सेंटेंस या क्लॉज लिखा हुआ होता है, सेल्डम के बाद जो भी सेंटेंस या क्लॉज आएगा, इसमें आप देखिएगा यहाँ पे सब्जेक्ट लिखा होगा और इसके बाद इधर वर्ब लिखा होगा, तो वर्ब को उठा के हम लोग इधर कर देंगे। अब यहाँ पे दूसरी बात आती है कि यदि यहाँ पे मेन वर्ब यूज़ किया गया हो तो उसके टेंस के अकॉर्डिंग जो भी जो भी रिक्वायर्ड या जो भी प्रॉपर अप्रोप्रिएट जो भी हेल्पिंग वर्ब होगा हम लोग उसका यहाँ पे यूज़ करेंगे। दूसरी बात, सेल्डम एक नेगेटिव वर्ड है। सेल्डम कैसा वर्ड है? नेगेटिव वर्ड है। तो सेल्डम जिस सेंटेंस या क्लॉज में लिखा गया होगा, जिस सेंटेंस या क्लॉज में सेल्डम का यूज़ किया गया होगा, उसमें हम लोग नो, not, never या और भी ऐसे किसी भी नेगेटिव वर्ड का यूज़ नहीं करते। उसमें हम लोग और भी ऐसे किसी भी नेगेटिव वर्ड का यूज़ नहीं करते। बात समझ में आ गई? चलिए, तो अब इन सबों पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते चले। तो अब चलते हैं हम लोग कुछ क्वेश्चन की तरफ, और आइए अब हम लोग यहाँ से क्वेश्चन को देखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आते हैं, ही इज़ एन एथीस्ट। अब देखिए एथीइस्ट क्या होता है, अब थीस्ट क्या होता है, एथीस्ट क्या होता है, सबसे पहले ये हम लोग समझ लें। ये देखिए जो थीस्ट होता है, ये थीस्ट क्या होता है, तो जो भगवान को मानते हैं उनको कहते हैं थीस्ट, ठीक है। और जो भगवान को नहीं मानते, मानते कोई भगवान नहीं होते, कोई अल्लाह नहीं है, अकबर नहीं है, कोई भगवान नहीं है, कोई खुदा नहीं है, कोई गॉड नहीं है, ऐसे भी कुछ लोग धरती पे होते हैं, ठीक है। तो उनको हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे विचारधारा वाले लोगों को कहते हैं एथीइस्ट, जो मानते हैं कि भगवान होता ही नहीं है। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ऐसे ये दो तरह के लोग होते हैं, ठीक है। अब आइए इनके अलावा इनका क्या कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ किया गया, इसको हम लोग देखते चले। He is an atheist, he goes to the church every Sunday, मतलब वो भगवान में विश्वास नहीं करता या नहीं रखता, भगवान को नहीं मानता, इसके बावजूद। अब इसके बावजूद के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इसके बावजूद तो देखिए ये दोनों अपोजिट बातें हो गई, भगवान को नहीं मानता है फिर भी एवरी संडे चर्च जाता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके के बात को अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले बातों को बताने के लिए बिकॉज का यूज होगा क्या, नहीं होगा। एंड का यूज होगा क्या, नहीं होगा। येट यहाँ पे सूटेबल है क्या, नहीं है। तो नो इम्प्रूवमेंट भी नहीं होगा। अब हमारा एक ही आंसर बचा, क्या बचा, हाउएवर। और हाउएवर के बारे में हमने आपको पहले ही, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है, हाउएवर का यूज़ कब करते हैं, तो अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाली बातों को बताने के लिए करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा हाउएवर।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। वाइल माई पेरेंट्स टॉक्ड। अब देखिए इसके बारे में, वाइल के बारे में हमने आपको पहले से टेंस में भी पढ़ा रखा है, ठीक है। यहाँ पे फिर से आपको बताते चले, आज भी हमने आपको बताया कि दो साइमल्टेनियस वर्क को बताने के लिए वाइल का यूज़ करते हैं। अब टेंस में हमने इसके बारे में क्या बताया था कि वाइल के बाद जो भी सेंटेंस या क्लॉज आता है या जो भी वर्ब यूज़ किया जाता है उसको हम लोग रखते हैं आईएनजी फॉर्म में, किसी भी कंटिन्यूअस में। और वाइल का सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है पास्ट कंटिन्यूअस में। कहाँ पे? पास्ट कंटिन्यूअस में इसका जम के यूज़ आपके एग्जाम में, SSC एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। ऐसा नहीं है कि वाइल का यूज़ प्रेजेंट टेंस में नहीं होगा, फ्यूचर में नहीं होगा, या present indefinite, past indefinite, future indefinite में नहीं होगा, कहीं भी हो सकता है अकॉर्डिंग टू नीड। बात समझ में आ रही है। बट आपके एग्जाम में जो देखने को मिलता है जनरली वो यही मिलता है। अब जरा यहाँ देखिए, ये टॉक्ड क्या है, पास्ट कंटिन्यूअस में है। हम इसको कहाँ चेंज कर देंगे, कंटिन्यूअस में चेंज कर देंगे। ये अब यह है कहाँ, इंडिफिनिट में। ये क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, तो ये पास्ट इंडिफिनिट में है, इसको कहाँ चेंज करना होगा, कंटिन्यूअस में। तो टॉक्ड की जगह हम क्या यूज़ करेंगे, टॉक्ड की जगह हम लोग यूज़ करेंगे वर टॉकिंग। क्या यूज़ करेंगे, पेरेंट्स देख लीजिए कैसे हैं, प्लूरल है। अगर पेरेंट होता तो हम वॉज का यूज़ करते। पेरेंट्स हैं, पेरेंट और पेरेंट्स दोनों में अंतर है भाई, ये भी आप में से कई बच्चों को कन्फ्यूजन रहता है। क्या कन्फ्यूजन है ये भी हम आपको समझाते चले। पेरेंट का मतलब है आपका सिंगल पेरेंट, जैसे हमारे माता पिता दो पेरेंट होते हैं हम लोगों के, ठीक है। तो ज़्यादातर लोगों के दोनों पेरेंट जीवित होते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका दुर्भाग्यवश दोनों में से कोई एक ही पेरेंट होते हैं, ठीक है, तो वो सिंगल पेरेंट हो गए। तो उनके लिए अगर वो सिंगल है, चाहे वो माता हो या पिता हो, दोनों में से कोई एक ही हो, तो उनके लिए यूज़ करते हैं पेरेंट, और दोनों हो तो यूज़ करते हैं पेरेंट्स। बात समझ में आई? तो पेरेंट है सिंगुलर और पेरेंट्स है प्लूरल। क्लियर? चलिए, तो पेरेंट्स है इसलिए हम लोग यूज़ करेंगे वर, और यहाँ टॉक्ड की जगह क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे टॉकिंग। क्या यूज़ करेंगे, टॉकिंग। क्लियर? चलिए अब इसका ऑप्शन आप देख लीजिए कहीं पे है क्या वर टॉकिंग, तो आंसर मिला हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो अब आप इस तरीके के क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अब आइए यहाँ पे देखें, अब हम लोगों को क्या दिखाई दे रहा है, हम लोग को दिखाई दे रहा है सेल्डम। देखिए सेल्डम के बाद ये क्या आ गया, ये आ गया सब्जेक्ट, और ये क्या है, ये हमारा हेल्पिंग वर्ब। यदि मेन वर्ब होता तो किसी भी सूटेबल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। अब चूंकि यहाँ पे ऑलरेडी एक हेल्पिंग वर्ब है तो इस हेल्पिंग वर्ब को यहाँ से निकालेंगे और कहाँ लगाएंगे, सेल्डम के बाद, तो यूज़ करेंगे सेल्डम हैव। पेन का कलर थोड़ा चेंज कर लें। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे, हैव को यहाँ लाएंगे, अर्थात हमारा आंसर बनेगा सेल्डम हैव। क्या बनेगा, तो इसका आंसर बनेगा seldom, seldom have, seldom have we been treated. ठीक है, बाकी उसके आगे हमें किसी पार्ट से कोई मतलब नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। क्या बना, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बन गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए बना। ठीक है, next, I will try to be on time but don't worry when I am late.
देखिए I will try to be on time, मैं समय पर आने का प्रयास करूंगा, ठीक है। बट डोंट वरी, लेकिन चिंता मत करना। व्हेन आई एम लेट, यदि मैं लेट हो गया तो। अब यहाँ पे व्हेन का यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे यूज़ करेंगे इफ़ का, यदि मैं लेट हो गया तो, if I am late. The minister plans to construct between, देखिए यहाँ पे बिटवीन दिखाई दिया और बिटवीन के साथ यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, टू, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बिटवीन 50 टू 60 साइक्लोन शेल्टर्स, 50 से 60 शेल्टर बनाने की बात की जा रही है, 50 से 60 के बीच नहीं, 50 से 60 साइक्लोन शेल्टर्स बनाने की बात की जा रही है। तो ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग बिटवीन का यूज़ नहीं करेंगे, हम लोग किसका यूज़ करेंगे, फ्रॉम का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, ठीक है। अब आपके एग्जाम में यदि यही क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप कैसे आंसर करेंगे। देखिए यदि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का है फ्रॉम, फ्रॉम के साथ यहाँ पे टू, फ्रॉम 50 टू 60, ये बात समझ में आ रही है। यदि हम इसको करते हैं तो भी मेरा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। और यदि आप कुछ काम नहीं करते हैं, सिंपली आपको दिखाई दिया बिटवीन, बिटवीन के साथ टू नहीं, बिटवीन के साथ क्या आता है, एंड आता है, ये काम करते हैं तो भी आपका आंसर क्या बनता है, ऑप्शन नंबर बी। बात समझ में आ रही है। तो भी आपका आंसर क्या बनेगा, आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर बी। और आपको एग्जाम में यहाँ पे करेक्शन करने की ज़रूरत नहीं होती, आपको सिर्फ वो सेक्शन चूज करके बताना है जिसमें एरर है। तो पहले वाले में ए, दूसरे वाले में एरर है तो बी, तो इसका आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर बी। तो आप दोनों में से चाहे जो कीजिए आपका आंसर करेक्ट बनेगा, ठीक है। बात समझ में आई। और आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। कितने मार्क्स मिलेंगे, 2 नंबर मिलेगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट, फ्रॉम मे 1997 एंड, अब देखिए फ्रॉम के साथ एंड आता है क्या, नहीं आता, तो हमें इसमें कुछ भी समझने की जरूरत नहीं है। फ्रॉम के साथ क्या लगा दे, टू लगा दे, आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर ए बन गया। Next, I know that, that का मतलब क्या होता है कि I know that she seldom if, अब देखिए ये कॉन्सेप्ट हम लोगों का पढ़ना भी बाकी रह गया, तो आइए इसको भी हम लोग थोड़ा सा पढ़ते ही चले। देखिए इसमें क्या है, देखिए ये जो सेल्डम होता है, तो एक तो हमने आपको बताया कि सेल्डम अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड है और इसके बाद यहाँ कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं, उसके बाद सब्जेक्ट और उसके बाद जो लिखना हो इधर आप लिख सकते हैं। दूसरा, दूसरा हम लोग कभी-कभी यूज़ करते हैं शायद ही कभी, शायद कभी नहीं, इस दो तरीके के सेंस को हम लोग यूज़ करते हैं। शायद ही कभी आपको बताना हो तो हम लोग यूज़ करते हैं सेल्डम इफ एवर। क्या यूज़ करते हैं, सेल्डम इफ एवर, शायद कभी नहीं। क्या तुम शादी के बाद हमसे मिलने आओगे, तो मान लीजिए आंसर आ सकता है शायद कभी नहीं, ठीक है, या आंसर आ सकता है शायद ही कभी हमारी आपकी मुलाकात शादी के बाद हो पाए, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो या तो सेल्डम इफ एवर या सेल्डम और नेवर।
सेल्डम और नेवर। बात समझ में आ रही है? या तो सेल्डम इफ एवर का यूज़ करेंगे या सेल्डम और नेवर का यूज़ करेंगे। आप इसको ध्यान से समझ लीजिए, क्योंकि इससे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन से एग्जाम में? SSC CHSL में भी और CGL में भी। ठीक है, बात समझ में आई। चलिए अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ देखिए हमारा जो लास्ट क्वेश्चन था वो क्या था, यहाँ पे यूज किया गया सेल्डम इफ एवर। अब इसको देख के आप में से कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, इसको देख के आप में से कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, उनको कंफ्यूजन होता है ये सेल्डम इफ एवर क्या होता है भाई, ये सेल्डम इफ एवर क्या होता है भाई। तो इसको देख के घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इसको देख के घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब आप में से कई बच्चों के मन में ख्याल आ रहा होगा, सर आपने तो अभी सेल्डम वाले केस में थोड़ी देर पहले बताया था कि सेल्डम के बाद हेल्पिंग वर्ब आता है और उसके बाद आता है सब्जेक्ट। ठीक है, आइए इस कन्फ्यूजन को भी हम आपका दूर करते चले, आपके इस कन्फ्यूजन को भी हम यहीं के यहीं अब भी के अभी दूर करते चले। देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है, कन्फ्यूजन कहाँ पे था, तो इनका आपके साथ जो कन्फ्यूजन है उस कन्फ्यूजन को हम लोग कैसे दूर करेंगे, तो देखिए उसको कैसे हम लोग ठीक करते हैं। इनका ये कॉन्सेप्ट हम सब लोग सीख लिए। हमने आपको बताया कि इस कंडीशन में यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आता है, इसके बाद ये सब्जेक्ट आता है। ठीक है, क्लियर है। चलिए इसके बाद चलते हैं अगले पेज में लेकर आपको। देखिए सेल्डम का यूज यदि किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में हो, कहाँ पे हो, यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज सेल्डम से शुरू हो, यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज सेल्डम से शुरू हो, तो वहाँ पे हम लोग सेल्डम के तुरंत बाद किसी न किसी हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट और उसके बाद जो भी आना है वो आएगा। लेकिन यदि सेल्डम का सेल्डम का यूज सेंटेंस के बिगिनिंग में नहीं हो, कोई भी सेंटेंस या क्लॉज सेल्डम से शुरू नहीं हो रहा हो, बल्कि इसका यूज सेंटेंस के बीच में कर लिया जाए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई भी सब्जेक्ट लिखा हुआ हो, आप ध्यान से इसको सीखने का प्रयास कीजिएगा। मान लीजिए कोई भी सेंटेंस हम लोगों को गिवन है, उसमें सब्जेक्ट के बाद यहाँ पे सेल्डम का यूज़ कर लिया गया, यहाँ पे सेल्डम का यूज़ कर लिया गया, ठीक है। तो यदि यहाँ पे हम लोगों को सेल्डम का यूज होता हुआ दिखाई दे, यदि सब्जेक्ट के बाद हम लोगों को यहाँ पे सेल्डम का यूज होता हुआ दिखाई दे, तो यहाँ पे ये रूल अप्लाई नहीं होगा। तो यहाँ पे सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट जैसे चलता है वो वैसे चलता रहेगा, subject plus verb plus object dot dot dot, आपको जो भी लिखना है आप लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे ज़बरदस्ती आप इस वर्ब को उठा के इसके पहले करने का प्रयास मत करना भाई, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चलिए, तो यहाँ पे ऊपर वाला रूल अप्लाई नहीं होगा, जो यहाँ पे हम लोग पढ़े थे कि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आता है, इसके बाद सब्जेक्ट आता है, ये वाला रूल इसमें अप्लाई नहीं होगा। इसको आप यहाँ पे आजमाने का प्रयास मत कीजिएगा, ठीक है। चलिए, और ये रूल केवल सेल्डम के साथ ही नहीं बल्कि सारे नेगेटिव, नेगेटिव वर्ड्स के साथ होगा। जैसे सेल्डम की जगह नॉट ओनली आ जाए तो यही काम होगा, ठीक है।
यहाँ भी, यहाँ भी हार्डली आ जाए तो भी वही काम होगा, नो सुनर आ जाए तो भी वही काम होगा, स्कैर्सली आ जाए तो भी वही काम होगा, ठीक है। तो उसकी चर्चा भी हम लोग करेंगे आगे जब हम लोग उसको पढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल हम लोग सेल्डम पढ़ रहे थे, इसलिए सेल्डम के बारे में हम यहाँ पे आपके साथ चर्चा कर रहे थे, ठीक है। चलिए तो आइए अब इसको हम लोग यहाँ पे देखते चले। तो ये जो हमारा क्वेश्चन था यहाँ पे seldom if ever, seldom if ever आ गया, तो सेल्डम इफ एवर वाले में ये कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं होता है। बात समझ में आ रही है। और ऐसे भी आप देखिए सेल्डम इफ एवर के पहले यहाँ क्या लिखा हुआ है, तो यहाँ लिखा हुआ है सी, अर्थात ये सब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट आ गया तो अब इससे हमें कोई मतलब नहीं है, इस सेंटेंस का कहीं कोई एरर नहीं है। इसका क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। क्या बनेगा, तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा, नो एरर, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखें जरा हम लोग। This law was seldom और एवर, देखिए इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है जिसकी चर्चा अभी अभी थोड़ी देर पहले हम आपके साथ कर रहे थे। तो सेल्डम के साथ इफ एवर मिलेगा या सेल्डम, ये देखिए फिर से आपको हम रिमाइंड करवाते चले, सेल्डम के साथ इफ लगा हो तो एवर, या सेल्डम के साथ यहाँ एवर लगा हो तो इफ, ये दोनों इस तरीके से आएगा, इन दोनों ही पार्ट में एरर पूछा जाता है, ठीक है। और फिर देखिए यदि सेल्डम के साथ, यदि सेल्डम के साथ, यदि सेल्डम के साथ और लगा हो तो सेल्डम और नेवर का यूज हम लोग करते हैं। तो या तो इस नेवर वाले में एरर पूछेगा या इसमें एरर पूछेगा, इन दोनों में एरर पूछेगा। सेल्डम के साथ नेवर लगा हो तो और लगाएंगे, सेल्डम के साथ और लगा हो तो नेवर लगाएंगे। बात समझ में आ रही है। अब आ जाइए यहाँ पे देख लीजिए, ये सेल्डम के साथ क्या लगा हुआ है, और लगा हुआ है, सेल्डम के साथ और लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, सेल्डम और नेवर, सेल्डम और नेवर। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अब हम लोग पढ़ेंगे द रीजन. रीजन का मतलब क्या होता है भाई, कारण। देखिए इसी रीजन से बना आपका रीजनिंग। रीजन का मतलब क्या होता है, तर्क, कारण। किसी चीज़ का आप लॉजिक दीजिए, ठीक है, कारण बताइए। अब हम आपको रीजनिंग यहाँ पे पढ़ाने वाले नहीं हैं, चूँकि हम आपको इंग्लिश सब्जेक्ट डील करते हैं तो इंग्लिश में आपकी जो समस्या होगी वही सिर्फ हम आपको यहाँ पे बता सकते हैं। रीजनिंग को आपके रीजनिंग वाले सर पढ़ाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो रीज़न है, रीज़न के साथ कैसे कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले कि इसका यूज़ कब करते हैं, किसी चीज़ का कारण बताने के लिए। जैसे यूक्रेन पे अभी रसिया ने अटैक किया हुआ है, ठीक है, तो उसका रीज़न क्या है भाई, तो रीज़न है कि उसने नाटो से अलग होने का रिटर्न प्रॉमिस नहीं किया, ठीक है। नाटो से अलग रहने का यदि यूक्रेन रसिया को एक रिटर्न प्रॉमिस करता तो शायद ये वॉर नहीं होता, ठीक है।
चलिए, तो द रीज़न के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं? द रीज़न के साथ वाई का यूज़ भी करते हैं और द रीज़न के साथ दैट का यूज़ भी करते हैं। आपके एग्जाम में ज़्यादातर इसका क्वेश्चन दिखाई पड़ता है, ठीक है। अब आपके एग्जाम में ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो द रीज़न के साथ दैट वाले दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। तो आप इसको इस तरीके से याद रखने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। अब आइए यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चन को देखने का, समझने का और इनको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। The reason he is sad is because. देखिए अब यहाँ पे रीज़न के साथ बिकॉज नहीं आता है, रीज़न के साथ बिकॉज नहीं आता है, रीज़न के साथ क्या आता है? रीज़न के साथ दैट आता है। तो बिकॉज को किसमें कन्वर्ट करते हैं? दैट में। आंसर क्या बनेगा? Option number B. Next, the reason for my prolonged absence from class was because. फिर यहाँ देखिए बिकॉज का यूज कर लिया गया, बिकॉज की जगह क्या यूज करेंगे? That, option number B. The reason we have not been able to pay income tax is due to the fact that, is due to the fact that we did not receive pay on time, ठीक है। अब यहाँ देखिए द रीजन के साथ ऑलरेडी दैट का यूज़ किया गया है, तो इस क्वेश्चन में हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा? Option number D, that is no error. Next आगे बढ़े। अब हम लोगों को देखिए ये पेयर ऑफ conjunction, यही हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, conjunction पार्ट वन में हमने आपको इसके बारे में जानकारी दी थी। क्या बताया था भाई? तो हमने आपको बताया था कि conjunction आपके एग्जाम में जो दिखाई पड़ते हैं वो बेसिकली तीन टाइप के होते हैं। पहला था कोऑर्डिनेटिंग conjunction, दूसरा था सबऑर्डिनेटिंग conjunction और तीसरा था कोरिलेटिव conjunction. तो कोरिलेटिव को एक्सप्लेन करते हुए हमने आपको बताया था कि कोरिलेटिव conjunction हमेशा और हमेशा पेयर में आते हैं, ठीक है। और जो कोरिलेटिव conjunction होते हैं वो सेम मीनिंग वाले या सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को या सेम पैटर्न के सेम टोन वाले सेंटेंसेस या क्लॉजेस को जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है। अर्थात इनके बाद आने वाला जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है वो सेम होता है, ठीक है। अब आ जाइए जैसे हम लोग आइदर और, या तो तुम या तो कोई और, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ए नाम का कोई कैंडिडेट है, यहाँ पे मान लीजिए ये ए नाम का कोई कैंडिडेट है और इसको शादी के लिए दो ऑफर है, एक इधर बी से मिला हुआ और दूसरा इधर सी से मिला हुआ, ठीक है। कुछ कुछ होता है, क्लियर। तो अब ए जो है या तो इससे शादी करेगा या तो इससे शादी करेगा, तो इधर बी और सी, बात समझ में आ रही है। और अब जो नाइदर नॉर है इसको समझना बड़ा ही आसान है, आपने फिल्म देखा ही होगा या सुना होगा, कहो ना प्यार है, ठीक है। उसका एक गाना था न तुम जानो ना हम, क्या गाना था? न तुम जानो ना हम, ठीक है। तो नाइदर नॉर, ठीक है। और बोथ के साथ एंड, जैसे अभी हम ए के साथ बता रहे थे कि ए या तो बी से शादी करेगा या तो सी से करेगा, और दोनों से कर लेगा तो, तो बोथ एंड, ठीक है। बात समझ में आ रही है, दोनों का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो बोथ।
अब जरा यहाँ देखिए आप, बोथ के साथ एंड का यूज होता है, बोथ के साथ किसका यूज होता है, एंड का यूज होता है, ठीक है। इनको आप याद रखेंगे। तो आइदर और नाइदर नॉर ये तो आप बचपन से जानते हैं, बोथ के साथ एंड। अब इसको आप थोड़ा सा नोटिस करेंगे, ध्यान देंगे। बढ़ते हैं यहाँ से आगे, हम लोग चलते हैं कुछ नए क्वेश्चन की तरफ। आइदर द बियर्स और द लायन, ये देखिए आइदर के बाद क्या है, द प्लस बियर्स, ये बियर क्या है, नाउन है, द प्लस नाउन, ठीक है। और के बाद देखिए द प्लस नाउन, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ तक का कहानी तो इसका ठीक हो गया, क्या ठीक हो गया भाई, तो ये the plus article plus noun, ये भी आर्टिकल प्लस नाउन, तो दोनों जगह ये कहानी तो सेम हो गया, ठीक है, ठीक है। अब या तो द बियर होगा या तो लायन होगा, ठीक है। अब इसमें से कोई भी सिंगुलर हो सकता है, कोई भी प्लूरल हो सकता है। इसके बारे में या इसको एक्सप्लेन करते हुए हमने आपको सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट में पढ़ाया था। क्या पढ़ाए थे भाई, तो वहाँ पे हमने आपको बताया था कि यदि कोई भी दो सब्जेक्ट, कोई भी दो सब्जेक्ट, कोई भी दो सब्जेक्ट, चाहे वो सिंगुलर हो, चाहे वो दोनों का दोनों सिंगुलर हो, चाहे दोनों का दोनों प्लूरल हो, या दोनों में से कोई भी सिंगुलर हो, कोई भी दूसरा प्लूरल हो, कोई भी दो सब्जेक्ट और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, कोई भी दो सब्जेक्ट, कोई भी दो सब्जेक्ट और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, तो इनके बाद अब जो वर्ब यूज़ किया जाएगा वो वर्ब यूज़ किया जाता है इनके बाद जो दूसरा सब्जेक्ट आता है, यहाँ जो सब्जेक्ट आता है इनके अकॉर्डिंग। आइए इसको थोड़ा बोर्ड पे हम लोग समझते चले, बोर्ड पे और बेहतर होगा इसको समझना और सीखना। देखिए इसके बारे में हमने आपको क्या बताया था, तो इसके बारे में हमने आपको बताया था कि यदि कोई भी दो सब्जेक्ट, कोई भी दो सब्जेक्ट और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, कोई भी दो सब्जेक्ट और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, कोई भी दो सब्जेक्ट और या नॉर से जुड़ा हुआ हो, ये एस वन है, ये एस टू है, ये एस वन है, ये एस टू है, ये पहला सब्जेक्ट, ये बाद वाला सब्जेक्ट, ठीक है। तो अब ऐसे सिचुएशन में इनके बाद यहाँ जो वर्ब यूज करते हैं हम लोग, ऐसे सिचुएशन में अब इनके साथ हम लोग जो वर्ब यूज करते हैं वो वर्ब एग्री करता है सेकंड वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सेकंड वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, अर्थात और या नॉर के तुरंत बाद जो सब्जेक्ट लिखा जाता है, सब्जेक्ट यानी कि नाउन या प्रोनाउन लिखा जाता है, ये यदि प्लूरल होगा then the verb will be plural, और ये यदि सिंगुलर होगा then the verb will be singular. बात समझ में आ रही है। इसके पहले वाला जो सब्जेक्ट होता है ये सिंगुलर हो या प्लूरल हो, इससे उसको कोई मतलब नहीं है, इससे वर्ब को कोई मोहब्बत नहीं है। वर्ब को किससे मोहब्बत है, दूसरे वाले से, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आते हैं यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए जो रूल अभी अभी हमने आपको बताया उस रूल के अकॉर्डिंग यहाँ जो भी वर्ब यूज़ करेंगे वो वर्ब किसके अकॉर्डिंग होगा, इसके अकॉर्डिंग होगा। यहाँ पे बियर कैसा था, प्लूरल, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। लाइन कैसा है, सिंगुलर, तो इसके अकॉर्डिंग वर्ब कैसा यूज़ करेंगे, सिंगुलर। तो हैज़ लगा हुआ है, हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, लगा हुआ है एस्केप के साथ हम लोग प्रीपोजिशन फ्रॉम का यूज़ करते हैं, लगा हुआ है, अर्थात ये जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है इसमें कहीं कोई एरर नहीं है, तो हमारा आंसर बनेगा no correction required, no improvement या नो सब्सटीट्यूशन, ठीक है।
आपके ये क्वेश्चन आपके SSC CHSL 2020 में पूछा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन को। It is not easy for an actor to earn respect from both, both the fans as well as. यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है बोथ। यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, बोथ। बोथ के साथ क्या लगा हुआ है, एज वेल एज। तो एज वेल एज की जगह हम लोग क्या यूज करेंगे, इसकी जगह यूज करेंगे एंड। क्या यूज करेंगे, एंड। नेक्स्ट अगला देखिए, both, both Shyam as well as Ghanshyam, तो बोथ के साथ क्या यूज करेंगे, एज वेल एज की जगह एंड का यूज करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इतना मज़ा आता है आपको इसके क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। काफ़ी मज़ेदार टॉपिक है। तो अब इस प्रकार के क्वेश्चन को आप बना पाते हैं। एक आइए आइदर और का क्वेश्चन बना लें। You must either be regular with your studies, या तो आपको अपने पढ़ाई में रेगुलर होना चाहिए, अवश्य रेगुलर होना चाहिए, and, and study for longer period before the examination, या फिर या तो आप पहले से स्टडी में रेगुलर रहिए, या नहीं तो जब आपका एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम के पहले आप लंबे समय तक पढ़ना शुरू कीजिए। बात समझ में आई। तो यहाँ पे देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको, आइदर, आइदर के साथ क्या यूज़ करते हैं, और का यूज़ करते हैं। तो यहाँ हम लोग एंड की जगह क्या यूज़ कर लेंगे, और का यूज़ कर लेंगे। नेक्स्ट फिर देखिए यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, either. You must, you must either inform the police else, else की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे यूज़ करेंगे और। Next, he is not honest and not truthful. इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे दो बार नॉट का यूज़ कर लिया गया जो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है, डबल नेगेटिव का यहाँ पे इम्पैक्ट क्रिएट होगा। तो इससे बचने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे नाइदर नॉर। तो यहाँ पे यूज़ करेंगे नाइदर का किसका, यहाँ पे यूज़ करेंगे नाइदर ऑनेस्ट, और एंड की जगह एंड नॉट की जगह फिर यहाँ क्या यूज़ करेंगे, नॉर, नॉर ट्रूथफुल, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट वाले को देखें, I will have both, अब बोथ आ गया तो बोथ के साथ यहाँ पे देखिए और लगा हुआ, और की जगह क्या यूज़ कर लें, तो यहाँ यूज़ कर लेंगे एंड का, ठीक है। तो काफ़ी मज़ा आ रहा होगा, आशा करते हैं ऐसा हम आपसे, और हम आपसे ऐसा आशा रखते भी हैं कि इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद आपके एसएससी एग्जाम में या आपको जो भी हम लोग प्रैक्टिस शीट अवेलेबल करवाते हैं, देते हैं, उसमें आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट, नो सुनर के साथ क्या यूज करते हैं, then. नो सुनर के साथ देन, हार्डली स्कैर्सली के साथ व्हेन. इसको आपको याद रखना है। नो सुनर का पार्टनर कौन है, सॉरी नो सुनर का पार्टनर कौन है, तो नो सुनर का पार्टनर है देन. हार्डली स्कैर्सली का पार्टनर कौन है, व्हेन. यानी हार्डली के साथ भी यूज करते हैं व्हेन, स्कैर्सली के साथ भी यूज करते हैं व्हेन. इसको आप ठीक से ज़रा सीखिए, समझिए। अब इसमें देखिए हम लोग कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एसएससी एग्जाम में। इनके पूछे जाने वाले क्वेश्चन और क्वेश्चन के पैटर्न को हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करें। देखिए तो हम लोगों ने सीखा कि नो सूनर क्या है, नो सूनर। नो सूनर का पार्टनर कौन है, तो नो सूनर का पार्टनर है देन. क्या है, देन है, ठीक है। और इसी तरीके से हम लोगों ने सीखा कि जो हार्डली है, तो हार्डली है, हार्डली का पार्टनर कौन है, व्हेन है। क्या है, व्हेन है। और फिर सिमिलरली हम लोगों ने सीखा कि ये जो स्कैर्सली है, स्कैर्सली का पार्टनर भी कौन है, व्हेन है, ठीक है। तो आप सबसे पहले पार्टनर को पहचान जाइएगा, ठीक है।
पार्टनर को ठीक तरीके से पहचान लीजिए, आप इसको याद कर लीजिए। पहला गलती इसके पार्टनर में पूछा जाता है, कहाँ पे? पार्टनर में। तो राइट पार्टनर दिया रहेगा, सॉरी लेफ्ट पार्टनर दिया रहेगा, राइट पार्टनर आपको चेंज करके एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे नो सुनर के साथ जो देन का यूज़ करते हैं उसके जगह या तो देन गिवन रहेगा, या when given रहेगा, या एंड गिवन रहेगा, बट गिवन रहेगा, और या ऐसे कोई दूसरे वर्ड भी गिवन हो सकते हैं, ठीक है। तो उसको अप्रोप्रिएट पार्टनर में आप कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो लेफ्ट गिवन रहेगा, राइट में ज़्यादातर केसेस में 99% क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम में जो पूछे जाते हैं, यदि पार्टनर में एरर देगा तो नाइदर के साथ नॉर वाले पार्ट में देगा, ठीक है। या जैसे अभी हम लोग पढ़ रहे थे नो सुनर देन, देन वाले पार्ट में एरर रहेगा, हार्डली के साथ when, when वाले पार्ट में एरर रहेगा, स्कैर्सली के साथ when, when वाले पार्ट में एरर आपको दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ तक बातें क्लियर है। अब इनका एक और एस्पेक्ट है, इनका एक और पहलू है जिससे आपके एसएससी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। क्या है भाई? तो वो अब यहाँ पे हम सब लोग सीखते चले। ये वही बात है जो अभी से थोड़ी देर पहले हम लोगों ने आज ही के क्लास में सेल्डम के बारे में सीखा था। किसके बारे में सीखा था? सेल्डम के बारे में सीखा था। तो ये देखिए, ये नो सुनर ये हो गया, हार्डली ये हो गया, स्कैर्सली ये हो गया, स्कैर्सली। बात समझ में आ रही है। अब इनकी स्टोरी ऐसी है कि ये तीनों में से कोई भी हो, इन तीनों में से कोई भी हो, इन तीनों में से कोई भी हो, कहीं भी हो आपको दिखाई दे, यदि कोई भी सेंटेंस इनसे शुरू होता है और यही सेम कॉन्सेप्ट सेम फंडा काम करता है किस पे? सेल्डम पे। तो अब इन चारों को एक साथ समझ लें हम लोग। इन चारों में से कोई भी हो, कहीं भी हो आपको दिखाई दे, और यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज इन्हीं से स्टार्ट हो रहा हो, इसको दूसरे शब्दों में हम लोग कहें कि यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज इन चारों में से किसी से शुरू हो रहा हो, कोई भी सेंटेंस या क्लॉज इन चारों में से किसी से शुरू होता हो, या ये किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में लगे हों, चाहे वो पहला सेंटेंस हो या दूसरा सेंटेंस हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं, ऐसे सिचुएशन में हम लोग हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं और इसके बाद यूज़ करते हैं सब्जेक्ट का। इनके बाद यहाँ रखते हैं हेल्पिंग वर्ब का, उसके बाद रखते हैं सब्जेक्ट, और इसके बाद आपको जो भी रखना है ऑब्जेक्ट हो या कॉम्प्लीमेंट हो या डिस्क्राइबिंग एलिमेंट हो, जो भी आना हो आए, हमें इससे कोई मोहब्बत नहीं है। बात समझ में आ रही है। इनका एक दूसरा फॉर्मेट हम आपको दिखाते चले। जैसे मान लीजिए ये एक सेंटेंस लिखा हुआ हो और इसके बाद अब यहाँ पे आपको दिखाई पड़े नो सूनर, ठीक है, या आपको दिखाई दे हार्डली, या आपको दिखाई दे स्कैर्सली, ठीक है। अब यहाँ पे आप ध्यान रखना भाई, नो सूनर का नो जो है ये स्मॉल में रहेगा चूंकि ये सेकंड सेंटेंस हो गया, ये फर्स्ट सेंटेंस है, ये यहाँ से सेकंड सेंटेंस, ठीक है। या ऐसे ही आपको सेल्डम दिखाई दे, ठीक है, बात समझ में आ रही है। और इन्हीं से यहाँ जो दूसरा सेंटेंस या क्लॉज शुरू हो रहा हो, यहाँ जो दूसरा सेंटेंस या क्लॉज शुरू हो रहा हो, ये उसके बिगिनिंग में हो, ये उसके बिगिनिंग में हो, तो फिर वही बात होगी। यहाँ पे फिर से आएगा हेल्पिंग वर्ब, फिर आएगा सब्जेक्ट, और इसके बाद जो भी आना है आता रहेगा। ठीक है, तो अब इसको हम दोनों तरीके से लिख के यहाँ पे दिखा रहे हैं। ये no sooner, no sooner hardly के लिए हम यहाँ पे सिंपली एच लिख रहे हैं, स्कैर्सली के लिए एस लिख रहे हैं और सेल्डम के लिए भी एस लिख रहे हैं। ठीक है, तो या तो ये पहला सेंटेंस हो, पहला सेंटेंस हो, इधर कोई दूसरा सेंटेंस हो, तो पहले सेंटेंस में आएगा तो भी इनके साथ हम वही सलूक करेंगे। क्या सलूक करेंगे भाई? तो helping verb plus subject plus dot dot dot. ठीक है, और इधर से कॉमा के बाद या किसी conjunction के बाद जनरली यहाँ पे कॉमा मिलेगा या कॉमा का यूज़ भी नहीं मिलेगा। यहाँ पे दूसरा सेंटेंस या क्लोज आपको दिखाई पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? तो या तो ये फॉर्मेट आपको दिखाई देगा, एक और फॉर्मेट आपको दिखाई देगा। अगला फॉर्मेट क्या है भाई? तो वो भी हम आपको सेल्डम के केस में बताते थे, बता चुके हैं। वो क्या हम लोग पढ़े थे? तो हम लोग पढ़े थे कि कोई भी सब्जेक्ट लिखा हुआ हो, कोई भी सब्जेक्ट लिखा हुआ हो, इसके बाद यदि यहाँ पे सेल्डम का यूज़ किया जाए या इसके बाद यहाँ पे ये नो सूनर का यूज़ किया जाए, इसके बाद यहाँ पे ये नो सूनर का यूज़ किया जाए, या यहाँ पे हार्डली का यूज़ किया जाए, या यहाँ पे स्कैर्सली का यूज़ किया जाए। ठीक है, तो यहाँ पे अब इन्वर्जन अप्लाई नहीं होगा। इन्वर्जन अर्थात तो पहले वर्ब आए और उसके बाद सब्जेक्ट आए, इससे अब हमें कोई मतलब नहीं है। सब्जेक्ट यहाँ आ चुका है, ये सेंटेंस के बिगिनिंग में नहीं है, ये सेंटेंस के मिडिल में आ गया। तो जब इन चारों में से कोई भी किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में लिखा जाता है, सेंटेंस या क्लॉज इन चारों में से किसी एक से स्टार्ट हो रहा होता है, उस केस में हम लोग हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट का फंडा यूज़ करते हैं, अदरवाइज इनके साथ वो फंडा यूज़ नहीं करते। अर्थात यदि इन चारों में से किसी का प्रयोग किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में, स्टार्टिंग में नहीं किया गया हो, बल्कि बीच में कर लिया जाए, तो फिर इनके साथ हम लोग हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट वाला फंडा यूज नहीं करेंगे। ठीक है, एक और ख़ास बात, चूंकि ये चारों के चारों नेगेटिव वर्ड हैं, कैसे वर्ड हैं? ये चारों के चारों नेगेटिव वर्ड हैं, इसलिए जिस सेंटेंस या क्लॉज में इनका यूज़ किया गया होगा उसमें नो, not, never या ऐसे किसी भी दूसरे नेगेटिव वर्ड का यूज़ हम लोग नहीं करेंगे। बात समझ में आ गई? चलिए अब यहाँ के बाद हम लोग चलते हैं और अब हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो इनके सारे कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने समझ लिया। अब आइए यहाँ से हम लोग इनके कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते चले। ये क्वेश्चन देखिए आपके SSC cgl 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन भाई? तो देखते चले हम लोग। सबसे पहले इसको हम लोग आराम से सीखे। ये देखिए नो सुनर दिखाई दिया, इसके बाद ये हेल्पिंग वर्ब, ये सब्जेक्ट, यहाँ वाला काम ठीक हो गया। अब कैसे आप काम करते हैं, जैसे ही हार्डली, स्कैर्सली या नो सुनर तीनों में से कोई भी आपको दिखाई दे, कहीं भी आपको दिखाई दे, आप सबसे पहले इसका राइट पार्टनर चेक कीजिए।
नो सूनर के साथ क्या दिखाई दे रहा है, तो आपको दिखाई दे रहा है व्हेन, क्या आता है देन। तो सबसे पहले इसको ठीक कर लीजिए। यदि इसका राइट पार्टनर करेक्ट हो तो आप चेक करेंगे कि इसके बाद यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है या नहीं, उसके बाद सब्जेक्ट है या नहीं। यदि ये, ये पार्ट भी करेक्ट हो, अर्थात ये वाला सेक्शन भी करेक्ट हो और ये वाला सेक्शन भी करेक्ट हो, तो उस सेंटेंस का आंसर होगा नो एरर। क्या होगा आंसर? नो एरर, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे क्या एरर था, व्हेन दिया था, व्हेन की जगह क्या यूज करना था, देन। तो आप रिलेटेड ऑप्शन चेक कर लेना, ठीक है। हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग इस क्वेश्चन में देखें, यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, हार्डली। हार्डली कहाँ पे यूज़ कर लिया गया, सेंटेंस के बीच में। अब बीच में यूज़ कर लिया गया तो हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट वाला फंडा अप्लाई नहीं होगा। अब सिंपली हम लोग क्या चेक करें भाई, they can not hardly believe that article 370 is no longer valid in Jammu and Kashmir, ठीक है। मतलब जरा अब इसका हम आपको हिंदी भी समझाते चलें। They can not believe hardly, अब ये देखिए हार्डली, हार्डली क्या है भाई, तो हार्डली खुद अपने आप में नेगेटिव वर्ड है, इसके साथ ये कैन नॉट का यूज़ नहीं होगा। हम लोग क्या यूज़ करेंगे, दे कैन हार्डली बिलीव, ठीक है। या सिंपली यूज़ कर सकते हैं they hardly believe that article 370, ठीक है। अब इसके साथ देखिए कोई दूसरा सेंटेंस नहीं है, दूसरा सेंटेंस होता तो हम लोग यूज़ करते हैं हार्डली के साथ व्हेन का, क्या यूज़ करते हैं, व्हेन का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये वाला सेक्शन। अब आप रिलेटेड ऑप्शन देख लेना, रिलेटेड ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई भी दे रहा है, they can not hardly believe. Next यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं स्कैर्सली वाले में। स्कैर्सली हैड, ये देखिए सबसे पहले क्या चेक करना है, तो हमें चेक करना है पार्टनर, तो ये स्कैर्सली, स्कैर्सली का पार्टनर देखिए व्हेन, तो पार्टनर इज करेक्ट। अब क्या चेक करेंगे, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब दिखाई दे दिया, इसके बाद ये सब्जेक्ट दिखाई दे दिया, तो फिर हमें कुछ चेक ही नहीं करना है। हाँ, यहाँ पे एक और एरर पूछा जा सकता है, जैसे ये हैड है, हैड के साथ क्या यूज़ करते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन देख रहे थे, तो यहाँ देखिए डिड है, डिड के साथ ये क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। डिड के साथ क्या होना चाहिए, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होना चाहिए। यदि ये डिड है, डिड के साथ यदि यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म गिवन नहीं होता तो एरर होता, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चलिए तो अब यहाँ से आगे चलते हैं, और अब हमें लगता है कि इस टाइप के क्वेश्चन को बनाना हम लोगों ने सीख लिया है। इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे देन <clears throat> लिखा हुआ है और यहाँ पे क्या लिखा है, नो सून। तो यहाँ पे नो सून का यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ क्या यूज़ करेंगे, नो सूनर। क्या यूज़ करेंगे, नो सूनर, ठीक है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन कहाँ से हैं, तो आपके प्रीवियस ईयर के हैं। ये देखिए हार्डली, हार्डली के बाद यहाँ हेड लगा हुआ है, अर्थात ये सेक्शन ठीक हो गया। हेड के साथ वो आपका थर्ड फॉर्म आता है, तो ये देखिए सेट, ठीक है। और देखिए हार्डली के साथ देन आता है क्या, नहीं आता है। देन की जगह हम क्या यूज़ करेंगे, व्हेन का यूज़ करेंगे। अब आप में से कई बच्चों को यहाँ पे दो जगहों पे दिक्कत होगा, एक तो यहाँ पे दिक्कत होगा जो सबको समझ में आ रहा होगा, जो सबको समझ में आ रहा होगा आसानी से।
पहला दिक्कत ये वाला सेक्शन क्या भाई यहाँ पे, तो सर यहाँ पे आना चाहिए व्हेन, ठीक है। अब यहाँ पे आप में से कई बच्चों को दिक्कत होगा, सर सीट का ना सेट लिख दें, सीटेड लिख दें। देखिए हम आपको टेंस जब पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको बताया था कि हम में से बहुत सारे बच्चों का ये कॉमन कन्फ्यूज़न का पार्ट होता है कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ईडी लगा के उसका सेकंड फॉर्म भी बनाते हैं, थर्ड फॉर्म भी बनाते हैं, ठीक है। फिर हम आपको जब वॉइस पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको बताया था, आपको हमने टेंस में बताया था, कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके first form, second form, third form तीनों ही फॉर्म सेम होते हैं, कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके फर्स्ट फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होते हैं। तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं, उसमें से एक सिट भी होता है, S I T sit, sit sat sit, ठीक है। तो इसका थर्ड फॉर्म यही होता है, तो इसके थर्ड फॉर्म में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और अब हमें लगता है कि हार्डली स्कैर्सली से हम लोगों को बाहर निकल जाना चाहिए। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनका आप आंसर खुद से कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आप ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन उठा के बना लेंगे। हाँ आइए इस एक क्वेश्चन को हम डिस्कस करते चलें। ये थोड़ा सा अजीबो गरीब आपको दिख रहा होगा या इसमें थोड़ा सा अलग टाइप का कॉन्सेप्ट यूज़ किया गया। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या दिखाई दिया, नो सूनर। नो सूनर का पार्टनर चेक कीजिए, पार्टनर कैसा है, करेक्ट है। अब यहाँ पे देखिए द एडवर्टाइजमेंट, अर्थात यहाँ पे ये क्या आ गया, तो ये आ गया सब्जेक्ट। यहाँ पे क्या आ गया, तो यहाँ पे आ गया हमारा सब्जेक्ट। और ये क्या है, ये हमारा वर्ब का सेकंड फॉर्म। ये क्या है, तो ये हमारा वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग क्या करें, ये जो वर्ब है ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। सॉरी जरा इसका कलर चेंज कर लें। ये जो वर्ब है वर्ब का ये सेकंड फॉर्म है, और ये द एडवर्टाइजमेंट क्या है, ये है हमारा सब्जेक्ट। ये क्या है, तो ये हमारा सब्जेक्ट। अब देखिए नो सूनर के बाद आ गया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद यहाँ वर्ब का सेकंड फॉर्म। वर्ब का सेकंड फॉर्म कौन से टेंस में, पास्ट इंडेफिनिट। तो इसको करेक्ट करके क्या लिखेंगे हम, यहाँ पे यूज़ करेंगे, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे no sooner did the advertisement. और ये जो अपीयर में ईडी लगा हुआ है, अपीयर में ये जो ईडी लगा हुआ है, इस ईडी को हटा देंगे, A double P E A R. हम लोग क्या यूज़ करेंगे, A double P E A R, appear, ठीक है। No sooner did the advertisement appear, ठीक है। अब इससे रिलेटेड ऑप्शन आप ढूंढ लीजिएगा, आपका आंसर ठीक हो जाएगा। तो अब नो सूनर से हम लोग बाहर निकलते हैं। यहाँ देखिए as soon as I saw the ferocious dog then, यहाँ देखिए देन लगा हुआ है, अर्थात यहाँ एज सून एज की जरूरत नहीं, यहाँ यूज़ करने की जरूरत है no sooner than, no sooner than. Option में भी देख लीजिए, कुछ ऐसा ही ऑप्शन गिवन है। तो ये सारे उसी पैटर्न के क्वेश्चन हैं। अब हम लोग आते हैं दो ऑल्दो के साथ येट का यूज़ करते हैं, दो ऑल्दो के साथ येट का यूज़ करते हैं। इसके बारे में हमने आपको conjunction पार्ट वन में भी बताया था। ये दो अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले, दो अपोजिट सेंस वाले, मीनिंग वाले सेंटेंसेस या क्लोजेस को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। इनका मीनिंग क्या होता है, यद्यपि, हालांकि, तथापि, फिर भी। जैसे यद्यपि फिर भी, यद्यपि तथापि, हालांकि फिर भी, हालांकि मैं बहुत गरीब हूँ फिर भी बहुत दान करता हूँ।
अपोजिट नहीं लग रहा है। गरीब हैं तो दान कहाँ से कर रहे हैं, कहीं से चोरी करके लाते होंगे वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इस तरीके की बात है। हालांकि मैं गरीब हूँ फिर भी दिल से अमीर हूँ, ठीक है। नहीं, हम लोग कहते हैं काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। इस तरीके के बात को बताने के लिए हम लोग इनका यूज़ करते हैं। हालांकि वो बहुत पढ़ता है फिर भी एग्ज़ाम में बार बार फेल कर जाता है, फिर भी एग्ज़ाम में पास नहीं कर पाता। यद्यपि वो बहुत परिश्रमी है तथापि वो परीक्षा में फेल कर जाता है। ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए इनका यूज़ करते हैं। अब इनमें एरर कहाँ कहाँ पूछा जाता है, आइए इसको हम लोग सीखते चलें। देखिए दो या ऑल दो दोनों का यूज़ एक दूसरे के जगह पे किया जा सकता है। अब इनका यूज़ कैसे होता है, इनके यूज़ को आप ठीक से देखिए, समझिए, जिसका यूज़ करके आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो या तो आपको ऑल दो मिलेगा या आपको दो मिलेगा, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक आपको दिखाई दे तो इनका जो राइट पार्टनर होता है, इन दोनों का जो राइट पार्टनर होता है वो होता है येट। क्या होता है? येट होता है। तो एक सेंटेंस में ये लगा रहेगा, दूसरा सेंटेंस जहाँ शुरू हो रहा होगा या क्लॉज, वहाँ पे येट का यूज़ करते हैं। या यदि यहाँ पे येट का यूज़ आपको नहीं करना हो तो आप यहाँ पे सिंपली ऐसे कॉमा का यूज़ करके भी काम चला सकते हैं। तो या तो यहाँ पे येट का यूज़ करते हैं इनके साथ, या तो यहाँ पे यूज़ करते हैं कॉमा का, या तो येट का यूज़ करते हैं या तो कॉमा का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ रही है? येट का यूज़ करेंगे या कॉमा का यूज़ करेंगे, ठीक है। बोथ आर करेक्ट. हाँ, आपको इसके अलावा कुछ और बातें हम बताते चले। अगली बात यह है कि ये इवन एक वर्ड है जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। इवन के साथ सिर्फ और सिर्फ दो का यूज़ किया जाता है। जैसे इवन दो आप लिख सकते हैं, इवन दो आप लिख सकते हैं, लेकिन इवन ऑल दो आप नहीं लिख सकते। इवन ऑल दो आप नहीं लिख सकते, इसको आप ठीक से समझ लीजिए। क्या समझना है तो ये वाला पार्ट करेक्ट है, लेकिन ये वाला पार्ट इनकरेक्ट है, ठीक है। तो इवन के साथ यदि ऑल दो लिखा हुआ दिखाई पड़े तो ये एरर का पार्ट है, इस ऑल दो को कन्वर्ट कर देंगे दो में, ठीक है। मीनिंग सबका वही है, जो मीनिंग था दो ऑल दो का वही मीनिंग रहेगा इवन दो का, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ क्वेश्चन की तरफ आइए। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं, इसमें से आपका जो पहला क्वेश्चन है, आप इस पहले क्वेश्चन को देखिए, यह आपके SSC CHSL 2020 में पूछा गया क्वेश्चन भी है। तो अब पहले क्वेश्चन की तरफ चले हम लोग। Although the child studied hard, हालांकि जो चाइल्ड था वो बहुत कठिन परिश्रम करता था। अब देखिए इसके साथ आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बट का यूज़ किया हुआ दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आप बट को रिमूव कर दीजिए। बट की जगह क्या यूज़ करना चाहिए था हम लोगों को, येट का यूज़ करना चाहिए। अब आप कह सकते हैं सर यहाँ पे ऑलरेडी कॉमा का यूज़ किया गया है, तो यहाँ कॉमा का यूज़ किया गया आप छोड़ सकते हैं, बट को सिंपली रिमूव कर दीजिए, आपका सेंटेंस करेक्ट है। यदि आप कॉमा को हटाना चाहते हैं तो बट और कॉमा दोनों को हटा दीजिए, दोनों को हटा के यूज़ करेंगे येट का। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
इस क्वेश्चन में देखिए, यहाँ पे देखिए even Sharad, even Sharad tried his best, फिर देखिए इसके साथ क्या यूज़ किया गया, यहाँ पे कॉमा का यूज़ किया गया। He could not clear all the examination papers in one attempt, बहुत मेहनत किया, इसके बावजूद वो पहले अटेम्प्ट में, एक ही अटेम्प्ट में सारे एग्जाम क्लियर नहीं कर पाया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इवन के साथ दो का यूज़ करेंगे, इवन दो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, अब आप रिलेटेड ऑप्शन देख लीजिएगा या इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग देख लेंगे। यहाँ पे देखिए फिर से दो ऑल दो का यूज़ किया गया, दो ऑल दो के साथ क्या लगा हुआ है, येट लगा हुआ है, तो लगा हुआ है तो ये पार्ट करेक्ट है। ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर बनेगा नो एरर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले, दो ऑल दो के साथ देखिए बट, बट को किसमें कन्वर्ट करेंगे, येट में कन्वर्ट करेंगे। फिर देखिए थर्ड क्वेश्चन में ऑल दो के साथ क्या लगा हुआ है, बट, बट को किसमें कन्वर्ट करेंगे, तो येट में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ देखिए although he studied very hard, यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है, कॉमा लगा हुआ है तो अलग से येट लगाने की कोई ज़रूरत नहीं, आंसर बन जाएगा नो एरर, ठीक है। नेक्स्ट तो आप आशा करते हैं आपसे कि अब आप इस पैटर्न के सारे क्वेश्चन बना लेंगे। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे जरा देखिए strenuous as it was they went on with their task. अब यहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत जाती है, ये फर्स्ट वाला जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है, ये आपको समझ में नहीं आता कि इसमें हमें क्या करने की ज़रूरत है। सबसे पहले स्ट्रेनस क्या है, तो ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। स्ट्रेनस का मतलब होता है हार्ड वर्कर, कठिन परिश्रमी, जो बहुत ज़्यादा मेहनत करता हो, ठीक है। स्ट्रेनस एज इट वॉज मतलब किसी कैंडिडेट के बारे में कहा जा रहा है कि ये जितना मेहनती है या था, they went on with their task, ठीक है। तो ये जितना मेहनती था उसका एग्जाम्पल देकर बताया जा रहा है, ये जितना मेहनती था तो इस वाले स्ट्रेनस वाले पार्ट में कोई एरर नहीं है। और ऐसे केस में यहाँ पे हम लोग एज if का यूज़ नहीं करते, बल्कि हम लोग सिंपली यहाँ पे एज का ही यूज़ करते हैं। इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा हमारा नो इम्प्रूवमेंट। आप इस क्वेश्चन को विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, यदि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट किया तो मैक्सिमम बच्चे 90% बच्चे यहीं पे एरर करेंगे। अब नेक्स्ट यहाँ पे, यहाँ पे फिर दो आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ देखिए दो आपको दिखाई दे रहा है, दो ऑल दो के पहले यहाँ पे दैट की जरूरत है क्या, जरा पढ़ के देखिए। His father told me that, his father told me that though his son had worked very hard but, अब दो ऑल दो के साथ फिर देखिए बट that वाला पार्ट करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इवन दो, यहाँ पे फिर से दो दो के साथ बट लगा हुआ है, तो अब ये सारे क्वेश्चन आप खुद से बना सकते हैं। अब आइए यहाँ पे हम लोग सीखना शुरू करते हैं नॉट ओनली बट ऑल्सो। अब हम लोग क्या सीखेंगे, तो अब हम लोग यहाँ पे सीखेंगे नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो का यूज़ कैसे होता है, इसका एरर कैसे कैसे पूछा जाता है। नॉट ओनली के साथ but also, not only but also मतलब न केवल ये बल्कि वो भी, ठीक है। मैं न केवल तुम्हें दिलो जान से चाहती हूँ बल्कि तुम्हारे लिए सब कुछ लुटा भी सकती हूँ, ठीक है, अपना घर बार छोड़ सकती हूँ, ठीक है। जनरली लड़कों के साथ ऐसा होता है। किसी कहानियाँ में आपने सुना होगा कि कोई लड़की थी और लड़के से इसी प्रकार से बोल दी कि ठीक है तो तुम मुझसे कितना प्यार करते हो बताओ। रिप्लाई में मिलता है कि तुम जो कहो वो हम तुम्हारे लिए करने को तैयार हैं, तो ठीक है जाओ अपनी माँ को छोड़ के आओ या माँ का मर्डर करके आओ। और लड़का जाता है, माँ को छोड़ के आ जाता है या उसका मर्डर करके आ जाता है। कहता है देखो तुमने कहा और जैसा कहा, देखिए देखो तुम्हारे प्यार के लिए हम अपने माँ का मर्डर भी कर सकते हैं। लड़की का रिप्लाई आया, किससे कहानियों में आपने सुना होगा, जो माँ का नहीं हुआ वो मेरा क्या होगा। देखिए गद्दार हमेशा गद्दार ही रहेगा, धोखेबाज हमेशा धोखेबाज ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि नेचर और सिग्नेचर इंसान का बदलता नहीं, ठीक है, बड़े मुश्किल से बदलता है। चलिए तो हम लोग अपने स्टडी को कंटिन्यू करते हैं। हम लोग सीख रहे थे नॉट ओनली बट ऑल्सो। सबसे पहले देखिए ये जो नॉट ओनली का सेक्शन है, इसे कैसे कैसे क्वेश्चन अपने एग्जाम में देखने को मिलते हैं और इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो हम लोग अभी इसी की चर्चा करेंगे। नॉट ओनली का पार्टनर क्या है, तो इसका पार्टनर है बट ऑल्सो। क्या है? But also. अब इसको आप ठीक से देखना भाई। तो सबसे पहले या तो ये लेफ्ट वाला पार्ट गिवन रहेगा, मैक्सिमम केस में लेफ्ट वाला पार्ट गिवन रहता है, राइट वाले पार्ट में यहाँ पे मिसिंग रहता है। या तो बट ऑल्सो की जगह कुछ और लिखा रहेगा, या बट रहेगा ऑल्सो मिसिंग रहेगा, ऑल्सो रहेगा बट मिसिंग रहेगा, कई बार बट ऑल्सो दोनों का दोनों मिसिंग रहेगा। पहला एरर, ठीक है। और कई बार आपको ये बट ऑल्सो गिवन रहेगा, इधर से नॉट गिवन रहेगा तो ओनली नहीं, ओनली रहेगा तो नॉट नहीं, या ये नॉट ओनली दोनों का दोनों मिसिंग हो सकता है। तो सबसे पहले आपको जहाँ कहीं भी नॉट ओनली दिखाई दे आप बट ऑल्सो चेक कर लीजिए, बट ऑल्सो दिखाई दे नॉट ओनली चेक कर लीजिए। पहला कॉन्सेप्ट ये। दूसरा कॉन्सेप्ट कि जो बट ऑल्सो ये तीन फॉर्मेट में आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। पहला फॉर्मेट बट ऑल्सो दोनों एक साथ रहेगा, इसके बाद इधर कुछ कुछ लिखा हुआ दिखाई देगा। दूसरा फॉर्मेट यहाँ पे बट लिखा हुआ मिलेगा, इसके बाद इधर डॉट डॉट मतलब बीच में कोई सेंटेंस क्लॉज या कुछ वर्ड रहेंगे, यहाँ पे आपको ऑल्सो लिखा हुआ दिखाई देगा, यहाँ पे फुल स्टॉप रहेगा। तीसरा फॉर्मेट आपको देखने को मिलेगा कि बट के बाद इधर बीच में कुछ लिखा हुआ मिलेगा, फिर इधर ऑल्सो मिलेगा, ऑल्सो के बाद फिर यहाँ डॉट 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 यहाँ पे कुछ लिखा हुआ मिलेगा, यहाँ पे फुल स्टॉप रहेगा। बात समझ में आ रही है। अब इसमें एरर कैसे पूछा जाता है, आइए हम लोग इसको यहाँ पे थोड़ा सा सीखना शुरू करें, कहाँ पे एरर रहता है। अब देखिए ये जो नॉट ओनली बट ऑल्सो ये भी है को रिलेटिव conjunction, अर्थात ये भी सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को ज्वाइन करने का काम करता है। तो जो पार्ट्स ऑफ स्पीच आपको इसको चेक कैसे करते हैं, तो बाकी सब में हम लोग चेक करते थे फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, लेकिन इसको हम लोग चेक करते हैं फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। कहाँ चेक करेंगे, तो फ्रॉम राइट टू लेफ्ट इसमें एरर पूछा जाता है। और इसके एरर को पकड़ने का, ढूंढने का तरीका भी वही है। तो 99% केस में नॉट ओनली बट ऑल्सो के जो क्वेश्चन है, 99% केस में from right to left guide होते हैं, from right to left guide होते हैं। मतलब मेरे कहने का ये है कि यहाँ पे, यहाँ पे या यहाँ पे, जिसमें ऑल्सो के बाद कुछ आएगा तो ऑल्सो के तुरंत बाद आने वाले पहला वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच हम चेक करेंगे।
लेकिन ये जो सेकंड वाला स्ट्रक्चर है इसमें ऑल्सो के तुरंत बाद यहाँ पे क्या लगा हुआ है, यहाँ पे फुल स्टॉप लगा हुआ है, तो ऑल्सो के बाद कुछ दिखेगा नहीं। तो वहाँ पे इस कंडीशन में हम बट के तुरंत बाद आने वाले वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच चेक करेंगे। अर्थात इन बॉक्सेस में जो भी पार्ट्स ऑफ स्पीच यूज किए गए होंगे वही सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच यहाँ पे आना चाहिए। कहाँ पे? नॉट ओनली के तुरंत बाद। इन बॉक्सेस में जो भी, इन प्लेसेस पे जो भी पार्ट्स ऑफ स्पीच आएगा वही सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच आना चाहिए नॉट ओनली के तुरंत बाद। इसको थोड़ा और डिटेल में समझें। अर्थात मान लीजिए यहाँ पे नाउन हो तो यहाँ भी क्या आएगा, नाउन आएगा, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पे, यहाँ पे मान लीजिए कोई प्रोनाउन हो तो यहाँ भी क्या आएगा, प्रोनाउन आएगा। और मान लीजिए, मान लीजिए कि यहाँ पे कोई एडजेक्टिव हो, यहाँ पे क्या हो, कोई एडजेक्टिव हो, ये कलर थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है। मान लीजिए कि यहाँ पे कोई एडजेक्टिव हो, मान लीजिए कि थर्ड वाले केस में यहाँ पे किसी एडजेक्टिव का यूज किया गया हो, किसका, किसी एडजेक्टिव का यूज किया गया हो, ठीक है, तो यहाँ भी क्या आएगा, यहाँ भी एडजेक्टिव ही आएगा, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। तो जो parts of speech in places पे होगा वही पार्ट्स ऑफ स्पीच यहाँ पे होगा। सबसे ज़्यादा नॉट ओनली बट ऑल्सो के साथ पार्ट्स ऑफ स्पीच में, अर्थात इन प्लेसेस पे जो पहला वर्ड आपको दिखाई देगा उसका जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होगा वही यहाँ पे आएगा। तो ठीक है, पहला इस तरीके से एरर पूछा जाता है। दूसरा not only but also partner वाले केस में। तो ये दो प्रकार के error not only but also के केस में संभव हैं। टोटल इतने ही प्रकार के एरर यहाँ पे पूछे जा सकते हैं और अब तक पूछे गए हैं। इससे ज़्यादा नॉट ओनली बट ऑल्सो के केस में कुछ भी पूछा जाना संभव नहीं है, ठीक है। तो आइए अब हम लोग यहाँ पे फटाफट कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते चले। आइए हम लोग यहाँ पे देखना शुरू करें। देखिए क्वेश्चन आपको बड़ा सा भड़कीला सा दिखाई दे रहा है, इसमें हमें कुछ चेक करने की जरूरत नहीं है। हम, हमें यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, हमें दिखाई दिया नॉट ओनली। नॉट ओनली के बाद देखिए ये पुट पुट क्या है, वर्ब है, ठीक है। अब आगे बढ़े, आगे हमें क्या चाहिए, बट ऑल्सो। यहाँ देखिए एंड ऑल्सो लिखा हुआ है, तो एंड ऑल्सो की जगह हम क्या कर दें, सबसे पहले एंड को कन्वर्ट कर देंगे but, but also benefit, benefit भी क्या है, वर्ब है। तो देखिए नॉट ओनली के बाद भी वर्ब है। अब यहाँ बट लिख दिए, बट ऑल्सो हो गया, बट ऑल्सो के बाद भी क्या है, वर्ब है। और ये नॉट ओनली, नॉट ओनली के साथ इसका पार्टनर क्या हो गया, तो नॉट ओनली बट ऑल्सो, यहाँ भी वर्ब, वहाँ भी वर्ब, यहाँ भी वर्ब, वहाँ भी वर्ब, ठीक है। अब जाकर सेंटेंस करेक्ट हो गया। तो एंड को किसमें कन्वर्ट कर दिए हम, बट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए not only killed, not only के बाद क्या आ गया, वर्ब आ गया, ठीक है। आगे का पार्टनर चेक कीजिए, यहाँ देखिए एंड ऑल्सो, एंड ऑल्सो किसमें, बट ऑल्सो में। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ये भी आपके सी एच एस एल 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन काफ़ी बड़ा सा दिख रहा है, भड़कीला सा दिख रहा है, डरने की जरा सी भी बात नहीं है। क्या करेंगे, ये देखिए नॉट ओनली, नॉट ओनली दिखाई दिया, सबसे पहले आप ढूंढिए बट ऑल्सो, बट ऑल्सो है क्या कहीं पे, Early marriage not only led to high population and thwart the progress of our young population, they entail an enormous amount of trouble to young mothers. ठीक है, तो यानी कि कहीं ना कहीं हमें चाहिए था बट ऑल्सो। बट ऑल्सो हम कैसे चेक करें कहाँ पे लगेगा, तो सबसे पहले यहाँ जरा देखिए, नॉट ओनली के बाद ये लीड क्या है, वर्ब है, लीड क्या है, वर्ब है। ठीक है, तो आगे आप देखिए जहाँ कहीं भी इसका यूज़ करना हो, जहाँ कहीं भी हम बट ऑल्सो का यूज़ करेंगे उसके तुरंत बाद हमें चाहिए कोई ना कोई वर्ब। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम लगाना चाहें, यहाँ पे हम लगाएं बट ऑल्सो, तो बट ऑल्सो के बाद ये दे क्या है, दे क्या है, तो दे है प्रोनाउन, अर्थात यहाँ पे बट ऑल्सो सुटेबल नहीं है। इस एंड की जगह यदि हम यहाँ पे बट ऑल्सो लगा दें, यहाँ पे यदि हम बट ऑल्सो का यूज़ कर लें, बट ऑल्सो का यूज़ कर लें, तो देखिए इस बट ऑल्सो के बाद ये थ्वाट क्या है, थ्वाट है वर्ब, ये क्या है, वर्ब है। थ्वाट का मीनिंग क्या होता है, थ्वाट का मीनिंग होता है टू मेक समवन और समथिंग डिसअपॉइंटेड, फ्रस्ट्रेटेड, ठीक है, हतोत्साहित करना। फिर ये ऑल्दो, ऑल्दो का केस हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं। नॉट ओनली, नॉट ओनली के साथ देखिए ये but also, not only but also लगा हुआ है, बट ऑल्सो के बाद देखिए ये द प्लस टूने तिरुनेली टेम्पल, मतलब द प्लस नाउन है। ठीक है, तो नॉट ओनली के बाद भी हमें क्या चाहिए, द प्लस नाउन चाहिए। अब इस क्वेश्चन को जरा आप ध्यान से देखिए, यहाँ देखिए ये बट ऑल्सो, बट ऑल्सो के बाद क्या है, ये आर्टिकल द, द प्लस यानी कि आर्टिकल प्लस नाउन है। तो नॉट ओनली के बाद भी हमें क्या चाहिए, द प्लस नाउन चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इस नॉट ओनली को यहाँ से उठाएंगे और ला के इसको प्लेस कर देंगे सीन के बाद, अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा we seen not only the Thali temple. ठीक है, तो यहाँ पे नॉट ओनली को यदि हम सीन के बाद डाल देंगे तो देखिए उसके बाद भी क्या आ गया, ये the plus noun, the plus noun आ गया। ठीक है, तब जाके ये सेंटेंस करेक्ट होगा। आइए इस पैटर्न के कुछ और क्वेश्चन को हम लोग बनाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, I am certain that the officer is not only greedy but but corrupt. ये देखिए नॉट ओनली आपको दिखाई दिया, नॉट ओनली तो बट थोड़ी होगा, बट के साथ क्या लगाएंगे, ऑल्सो लगाएंगे, not only but also. Next, Priya got good grades not in Hindi essay but also. यहाँ देखिए बट ऑल्सो लगा हुआ है, बट ऑल्सो के बाद क्या है, ये इन, इन यानी प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन प्लस अरिथमेटिक। ठीक है, तो यहाँ भी क्या चाहिए, प्रीपोजिशन प्लस नाउन चाहिए, अरिथमेटिक क्या है, नाउन है। तो यहाँ ऑल्सो के बट ऑल्सो के बाद क्या है, preposition plus preposition plus noun. तो नॉट ओनली के बाद भी क्या चाहिए, प्रीपोजिशन प्लस नाउन। यहाँ देखिए preposition plus noun in Hindi, सब कुछ ठीक ठाक है। नॉट के बाद क्या करते हैं, ओनली को यूज कर लें, नॉट के बाद ओनली लिख देंगे, सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब चलिए यहाँ से और कुछ आगे चले, और ये सारे क्वेश्चन उसी पैटर्न के हैं, इनसे भी क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। अब हम लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ने की, डिस्कस करने की, सोचने समझने की ज़रूरत है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में, क्योंकि इनको थोड़ा सा हम लोग को डिटेल में समझना होगा, और फिर इनको थोड़ा सा डिटेल में जैसे ही हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे तो वीडियो अपना थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो वीडियो को या वीडियो का जो साइज़ है उसको भी थोड़ा सा ध्यान में हम लोगों को रखना पड़ता है। ऑनलाइन की बात है, ठीक है, ये ऑफलाइन क्लासेस हैं नहीं कि हम लोग कुछ भी कर लें, ठीक है। क्लास को थोड़ा लंबा भी, आधे एक घंटे लंबा भी खींच लें तो काम चलता है, ठीक है। तो आज के इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम आपसे conjunction के अगले वीडियो में, अर्थात conjunction के पार्ट थर्ड में, ठीक है। तब तक के लिए आप सब लोग अपना अपना ख्याल रखिए, अपना अपना ख्याल रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपने स्टडी को कंटिन्यू रखिए और रिवीजन ज़रूर करते रहिए, रिवीजन ज़रूर करते रहिए, ठीक है। वीडियो दिए, हमारा वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर लें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, ठीक है। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.